ओके, सो सक्षम कह रहा है कि कल हम कर रहे थे वैलेंस बॉन्ड थ्योरी और इसी को हमने आगे बढ़ाना है आज, है ना। कल हमने कुछ coaxial and colateral bonding की बात की थी, नहीं? कोएक्सियल एंड कोलेटरल ओवरलैपिंग की हमने जो है लास्ट लेक्चर में बात की थी, की थी कि नहीं? चलिए, सो घड़ी में हो गया टाइम क्लास स्टार्ट होने का, तो चलिए बात को स्टार्ट करते हैं। फिर से बात करते हैं कोएक्सियल या हेड ऑन ओवरलैप। कल इस नाम का जिक्र आया था, आज थोड़ी सी ज्यादा बात करते हैं। तो कोएक्सियल इसमें होता क्या है, in this type of overlap end to end overlapping of orbitals takes place. ठीक है, अब मसला ये भी है भाई, ये एंड टू एंड ओवरलैपिंग का क्या मतलब हुआ? So end to end overlapping देखिए समझते हैं, जैसे एस एस ओवरलैप, एस ऑर्बिटल्स का एस ऑर्बिटल के साथ ओवरलैप, ठीक है, ये किस तरीके से होगा? जब एक एस जो है दूसरे एस के साथ कंबाइन करेगा, ठीक है ना, so there will be overlap which is called S S overlap. It is S S overlap, समझ रहे हैं? And this bond is सिग्मा बॉन्ड, ठीक है, this bond is sigma bond. जैसे इसका एग्जांपल समझे, हाइड्रोजन प्लस हाइड्रोजन मिलके जो है H2 molecule बनाते हैं। हमने पहले कहा था कि दोनों के ऑर्बिटल्स जो है स्पिन जो है अपोजिट होनी चाहिए। क्या आपको ये बात समझ में आ रही है? बस इतना ही टीच किया मैंने आयुष्मान। जो हमने कल बात की थी कि हेड ऑन ओवरलैप या ठीक है को एक्सियल ओवरलैप की, उसी की बात की है कि ये किस तरीके का होता है, ठीक है। सो एस और एस में जब भी ओवरलैप होगा, सुन लीजिए, एस और एस में जब भी ओवरलैप होगा that always will be head on overlap, और हेड ऑन ओवरलैप से जो ऑर्बिटल बनेंगे उनको हम मतलब जो बॉन्ड बनेगा उसको सिग्मा बॉन्ड कहेंगे। This is sigma, S I G M A, ठीक है। हेड ऑन ओवरलैप से जो बॉन्ड बनेगा वो सिग्मा कहलाएगा। दूसरा, दूसरा ओवरलैप हो गया जी एसपी ओवरलैप। अब एसपी ओवरलैप में क्या है, एक एस है और दूसरा जैसे ये पी आ गया, तो अगर एस के साथ पी ओवरलैप कर जाए तो जो ओवरलैपिंग होगी that will be called as sp overlap. Is it okay? Again this bond is sigma. ऐसा मिल जाएगा आपको जैसे एच एफ में हाइड्रोजन का एस और फ्लोरीन का पी जब मिलेंगे तो हमें जो है हाइड्रोजन फ्लोराइड का सिग्मा बॉन्ड मिल जाएगा। बेटा जी समझ में आ रही है? हर एक में सिग्मा होगा, जब भी हेड ऑन ओवरलैप जब भी होगा तो वो सिग्मा ही कहलाएगा। को एक्सियल ओवरलैपिंग जब भी होगी, देखो यहाँ भी सिर से सिर टकराया है, यहाँ पर भी हेड से हेड टकराया है, तो जब भी ऐसा होगा तब, तब जो है हम इसको कहेंगे कि इट इज सिग्मा बॉन्ड, ठीक है। अगर हम एक्स एक्सिस मान लेते हैं इंटरन्यूक्लियर एक्सिस को, जैसे अगर हम एक्स एक्सिस इंटरन्यूक्लियर एक्सिस को मान लेते हैं, ठीक है, सो ये along the X axis sigma bond होगा। अगर हम मान लेते हैं कि भाई एक्स एक्सिस के अलोंग जो है दोनों के न्यूक्लियस जो है एक्स एक्सिस के अलोंग है, एक का न्यूक्लियस ये है, दूसरे का इधर होगा सेंटर में, है ना, ठीक है। ये बात समझ में आ रही है सबको? मिटा दूँ मैं? अगर आपको समझ में आ गई है तो ही बात करेंगे आगे। समझ में आ गई, अक्षित को आ गई, नाइस, कृतिका को आ गई, बहुत बढ़िया, ठीक है। चलिए अब लास्ट इस ओवरलैप में है जी, लास्ट में है पीपी ओवरलैप।
अब पीपी ओवरलैप में क्या है, एक का पी दूसरे के पी के साथ जब ओवरलैप करे, ठीक है, सो यहाँ पे this is PP overlap, again it is a sigma bond, ठीक है। इसका एग्जांपल जैसे मान लो फ्लोरीन प्लस फ्लोरीन, तो जब ये मिलके F2 बनाएँगे so that will be PP overlap. बढ़िया से समझ में आ रहा है सबको, इज इट ओके? और अगर फ्लोरीन फ्लोरीन का ओवरलैप है, सुन लो, अगर ये फ्लोरीन फ्लोरीन का ओवरलैप है तो ये पीपी ओवरलैप तो है, और साथ में ये भी है कि 2p एंड 2p का ओवरलैप है, एक का 2p दूसरे के 2p के साथ ओवरलैप करेगा। जबकि अगर क्लोरीन क्लोरीन में हो जैसे, सो ये जो ओवरलैप होगा जब Cl2 मॉलिक्यूल बनेगा तो क्लोरीन का थ्री पी और दूसरे क्लोरीन का थ्री पी जो है वो आपस में ओवरलैप करेंगे। बेटा जी समझ में आ रही है मेरी बात, है ना? क्योंकि क्लोरीन की वैलेंस शेल में आयनिक बॉन्ड यहाँ पे कोई भी नहीं है। आयुष्मान जो हम बात कर रहे हैं, सुन लो आयुष्मान जी, जो हम बात कर रहे हैं कोवेलेंट बॉन्ड की कर रहे हैं, ठीक है। सो हम कह रहे हैं कि फ्लोरीन में जो वैलेंस शेल का ऑर्बिटल है वो टू पी है, तो टू पी के साथ टू पी मर्ज करेगा, मतलब ये two P and two P का ओवरलैप होगा। क्योंकि, अ, कुलमीत जी जो क्लोरीन है उसकी वैलेंस शेल थ्री पी है, थ्री पी फाइव कॉन्फ़िगरेशन आती है वैलेंस शेल, तो इसलिए जो है, ठीक है, यहाँ पर थ्री पी के साथ थ्री पी ओवरलैप होगा, ठीक है ना। बीच में spin, who is saying spin, spin दोनों ऑर्बिटल्स के इलेक्ट्रॉन्स की अपोजिट होनी चाहिए, ठीक है ना, एक क्लॉकवाइज दूसरी एंटी क्लॉकवाइज। समझ में आ रही है मेरी बात, ठीक है। सो ये तीनों केसेस जो है सिग्मा बॉन्ड्स बनाते हैं। कौन कौन? S S, S P and P P, ठीक है, ओके। अब इसके बाद, इसके बाद नेक्स्ट थिंग कोलेटरल ओवरलैपिंग या साइड वाइज ओवरलैपिंग। कोलेटरल ओवरलैपिंग या साइड वाइज ओवरलैपिंग, जैसे मतलब ये पी है, सुन लो, ये पी है और ये भी पी है, ठीक है, ये दोनों एक दूसरे के पैरेलल, तो अगर ये साइड वाइज ओवरलैप करें ऐसे, ये साइड वाइज ओवरलैप करें तो इट इज कोलेटरल ओवरलैपिंग और इनकी ओवरलैपिंग को we call it as pi pi bond. इनकी ओवरलैपिंग को पाई बॉन्ड कहते हैं। इसको ऐसे भी शो कर दिया जाता है कि इस तरीके से इस मर्ज्ड क्लाउड को ऐसे भी शो कर दिया जाता है, ऐसे। ये मतलब these are ways of showing. ऐसे मतलब ये क्लाउड, इलेक्ट्रॉन क्लाउड इधर पूरा ऊपर, इसका इलेक्ट्रॉन क्लाउड नीचे, ये जो ओवरलैप है ये दिखाया नहीं कि भाई ऐसे बन गए, अब ऊपर वाला हिस्सा नीचे वाला हिस्सा ये हो गया, ऊपर वाला ये। अच्छा, और ये भी तरीका है, सबसे ज्यादा हम इसी को यूज करेंगे, दैट इज कि इनको थोड़े दूर दूर ही दिखाया जाए, ऐसे दूर दूर दिखाया जाए और डॉटेड लाइन लगा दी जाए, तो उससे अंडरस्टूड है कि भैया ये पाई बॉन्ड ही, ठीक है। मतलब ऐसे ओवरलैप ना करके खुले खुले दिखाना है तो ऐसे दिखा सकते हैं, ठीक है। ये तीनों तरीके रिप्रेजेंटेशन के, आप कोई भी तरीका जो है ऑप्ट कर सकते हैं। इज इट ओके? समझ में आ रही है बात? चलिए बहुत बढ़िया, समझ में आ गया। अब, अब है बात बॉन्ड स्ट्रेंथ की या बॉन्ड एनर्जी की। जितनी ज्यादा स्ट्रेंथ होगी उतनी बॉन्ड एनर्जी होगी, बॉन्ड को तोड़ने के लिए उतनी ज्यादा एनर्जी चाहिए। देखो जो पीपी ओवरलैप की जो बॉन्ड एनर्जी है वो सबसे ज्यादा होगी, पीपी सबसे ज्यादा, and then SP, and then SS, and then last में फिर से पीपी। ये मसला क्या है एक्चुअल में, ये जो सारे हैं ये को एक्सियल वाले हैं और ये वाला जो है इट इज कोलेटरल वाला, ठीक है। कोएक्सियल वाले में ऐसे, कोलेटरल वाले में सबसे कम, सबसे वीक मतलब जो है कोलेटरल वाला होगा, मतलब सिग्मा वाले सबसे ज्यादा होंगे और पाई वाला सबसे कम होगा, क्योंकि साइड वाइज ओवरलैप होता है। इज इट ओके? जो सिग्मा वाले होते हैं वो सारे स्ट्रॉन्ग होते हैं पाई वाले से, क्योंकि पीपी ओवरलैप दो तरह के होते हैं, सिग्मा में भी होते हैं और साइड वाइज में भी होते हैं, कोएक्सियल भी होते हैं, कोलेटरल भी होते हैं। तो कोएक्सियल वाले सारे स्ट्रॉन्ग, उनका ऑर्डर ये है, पीपी सबसे strong, then SP, then SS, और सबसे लास्ट में आ गया पीपी जो कि कोलेटरल है। पाई सबसे वीक बॉन्ड होता है। मुझे लगता है सबको ये बढ़िया से मेरी बात समझ में आ गई है।
ठीक है। अच्छा, अब ध्यान दीजिएगा, चलिए अब हम एक दो मॉलिक्यूल्स में एग्जाम्पल लेके देखते हैं कि आखिर, सुन लो, फर्स्ट और लास्ट में बेटा जी डिफरेंस है कि फर्स्ट कोएक्सियल है, लास्ट वाला कोलेटरल। बड़ा डिफरेंस है ना भाई। अगर हेड ऑन होगा तो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट, साइड वाइज होगा तो सबसे वीकेस्ट डिफरेंस। ठीक है, समझ आ गई बात? चलिए नकुल को भी आ गई बात समझ। अब मैं, अब मैं थोड़ा सा मॉलिक्यूल का एग्जांपल लेके बता रहा हूँ। जैसे आप देखें, हम ले रहे हैं पहले F2 molecule का एग्जांपल ले लेते हैं। ऑर्बिटल अरेंजमेंट की मैं बात कर रहा हूँ, देखिएगा। F2 fluorine की कॉन्फ़िगरेशन क्या होती है? One S two, two S two, two P five, यही है ना। सो, अगर हमने F2 molecule को रिप्रेजेंट करना भी उसमें कैसे बॉन्ड कैसा है, सो, हम वैलेंस शेल के ऑर्बिटल्स की बात कर रहे हैं। सब बोर्ड पे देखते जाइए, सबका ध्यान बोर्ड पे हो। ये 2s है, ये 2p, और सिचुएशन क्या है? ऐसी, ऐसी, ठीक है। ये एक फ्लोरीन हो गया, और सुनो दूसरे फ्लोरीन में सेम, उसका 2s और उसका 2p। Is it okay? आप देखते जाएँ बोर्ड पे। अब आप बोर्ड पे देखें, ये एक फ्लोरीन हो गया, ये दूसरा फ्लोरीन हो गया, आपको बात समझ में आ रही है? अब देखो इसका भी ऑक्टेट इनकम्प्लीट है, इसका भी इनकम्प्लीट है। सुन लो, इसका ऑक्टेट इनकम्प्लीट है, इसका ऑक्टेट भी इनकम्प्लीट है। ये पी वाला ऑर्बिटल ही है अपना, जो कि खाली है, एक इलेक्ट्रॉन है इसमें, ठीक है। सुन लो, सुन लो, सुन लो, अभी अभी सुनो। ये तो इसका पी खाली है, इसका पी खाली है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम लोग इनका ओवरलैप करा देंगे। ये लाइन बता रही है कि इनका ओवरलैप हो गया। ओवरलैप कौन सा? पी के साथ पी वाला। एक बात मैं आपको बता दूँ, एक खास बात मैं आपको बताने जा रहा हूँ, पहले सुन लो। जब भी दो एटम्स के बीच में सिंगल बॉन्ड होगा, सुनते जाएँ सारे लोग, जब भी दो एटम्स के बीच में एक ही बॉन्ड होगा तो वो पक्का सिग्मा ही होगा। सुन लो, अगर दो एटम्स के बीच में एक ही बॉन्ड है तो पक्का वो हेड ऑन से ही बना हुआ है, कोएक्सियल से ही बना हुआ है, ठीक है। लेकिन सुनते जाइए, लेकिन अगर दो बॉन्ड है तो एक सिग्मा होगा, एक पाई होगा, पक्का। दो सिग्मा इकट्ठे नहीं हो सकते। और अगर तीन बॉन्ड होंगे तो एक सिग्मा दो पाई होंगे। इसका मतलब दो एटम्स के बीच में कम से कम और ज्यादा से ज्यादा एक ही सिग्मा होता है। क्या आप मेरी बात समझ रहे हैं? दो एटम्स के बीच में कम से कम और ज्यादा से ज्यादा एक ही सिग्मा होता है। डन। चलिए अब बात को शुरू करते हैं यहाँ पे। तो इसका मतलब ये दो का जो ओवरलैप हुआ, this is called sigma bond, और ये पी और पी का ओवरलैप है, सिग्मा बॉन्ड है। सो ऐसे में हम इसको रिप्रेजेंट करेंगे, it is F single bond F, this is sigma bond. Is it okay? This bond is कौन सा bond? Sigma bond. Covalent bond दो तरह का हुआ, सिग्मा एंड पाई, ठीक है। जो अपना कोवलेंट बॉन्ड है वो दो तरह का हो गया, कौन कौन सी तरह का? एक हो गया सिग्मा और एक हो गया पाई, ठीक है। अब सुने, F2 के बाद मैं एग्जांपल ले रहा हूँ दूसरा O2 का। O2 की कॉन्फ़िगरेशन क्या है? One S two, two S two, two P four, one S two, two S two, two P four. अब ऐसे में क्या हुआ, ऑक्सीजन ये टू एस है, ये टू पी है, सुनते जाओ बेटा जी। और अब दूसरी ऑक्सीजन की बात कर रहे हैं, उसका टू एस है और उसका भी अब टू पी यहाँ पे बना लिया, ठीक है। सो जब हम ऐसे बनाएँगे, सो आप देखो, पहले सबको, सब देख रहे हैं, सबको समझ में आ रही है मेरी बात, ठीक है। अच्छा अब सुने, तो यहाँ पर अब आप ध्यान दीजिए, इसमें देखो दो ऑर्बिटल्स जो है अनपेयर्ड, ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए दो इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो दो की ओवरलैपिंग होगी, ये इसकी इसके साथ ओवरलैपिंग हो गई, मतलब इसकी इसके साथ ओवरलैपिंग हो गई। सो ये बॉन्ड तो बन गया सिग्मा, और ये दूसरी जो ओवरलैपिंग हुई ये साइड वाइज होगी, इट इज कॉल्ड पाई। मैंने कहा कि ज्यादा से ज्यादा और कम से कम एक ही सिग्मा हो सकता है, तो मतलब दूसरा ये पाई होगा। इसलिए जो O2 मॉलिक्यूल है उसके बीच में दो बॉन्ड्स होते हैं, एक उसमें से सिग्मा आ गया जी और एक उसमें क्या आ गया, पाई आ गया। आई होप मेरी बात आपको समझ में आ रही है, अच्छे से समझ में आ रही है। चलिए बहुत बढ़िया। जो नए बच्चे आए हैं उनको आ रही है कि नहीं? चलो भूमि को आ रही है, बहुत बढ़िया, nice. Nandini Dogra, nice nice nice, बहुत बढ़िया। अच्छा सुनो सुनो सुनो, आर्यन कह रहा है कि how do we determine bond is sigma और पाई। बेटा जी मैंने क्या कहा, जो पहला, पहला बॉन्ड होगा वो हमेशा सिग्मा ही होगा। अगर आप यहाँ पे डिटरमाइन करने की बात कर रहे हो, जो पहला बॉन्ड होगा वो सिग्मा ही होगा। इन दो में से आप किसी को भी सिग्मा किसी को पाई लिख सकते हो, ठीक है, इज इट ओके? अच्छा अब आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं N2 देख लेते हैं, N2 भी देख लेते हैं। N2 में क्या है, one S two, two S two, two P three. So ऐसे में नाइट्रोजन सिचुएशन क्या है नाइट्रोजन की, आप देखिएगा, ये नाइट्रोजन की सिचुएशन है टू एस टू पी, और दूसरा nitrogen two S two P, ठीक है। अब इसमें यहाँ पर इसको भी तीन इलेक्ट्रॉन्स की जरूरत है, इसको भी तीन की जरूरत है, तीन ओवरलैपिंग्स होंगी। तो ये पहली हो गई सिग्मा, ये pi and next is pi. Is it okay? So ऐसे में एन ट्रिपल बॉन्ड एन, ये सिग्मा, ये भी पाई और ये भी pi. So there is one sigma and two pi. मुझे लगता है एग्जाम्पल ने आपको क्लियर कर दिया कि कितने सिग्मा कितने पाई होंगे, ठीक है, ओके।
चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए, सो इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, मैं आपको एक सवाल दे रहा हूं। आप मुझे क्या ये बता सकते हो कि इस मॉलिक्यूल में सिग्मा कितने हैं और पाई कितने हैं? ओके, अक्षित ने मुझे सिग्मा का जवाब दे दिया और जो दिया है वो सही है। महवेश गलत आ रहा है तुम्हारा, आर्यन तुम्हारा भी गलत है, मनप्रीत आधा जवाब दिया अभी, लक्ष्य आधा, लक्ष्य का गलत है, अस्तित्व गलत, विनिकता सही, विनिकता ने सही दिया, सक्षम अभी गलत है आधा, हृदयांश सही है, मनप्रीत सही। सुनो अब ध्यान दीजिए, मैंने कहा था दो एटम्स के बीच में कम से कम एक सिग्मा होगा और ज्यादा से ज्यादा भी। सुन लो तो, तो इसमें एक सिग्मा, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, सो नौ तो इसमें सिग्मा ही है, ठीक है। ये आईआईटी में पूछा हुआ सवाल है। नौ इसमें सिग्मा बॉन्ड्स ही हैं और अब पाई देखो गिनो, किसी एक को सिग्मा ले लो, बीच वाले को सिग्मा ले लिया तो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, नाइन सिग्मा नाइन पाई, एकदम सही के नहीं? विवेक चंदा, समझ आई बात?
यहाँ पे कोई चंगोत्रा सरनेम वाला भी है? आज मैं देख रहा था नाम, कुलमीत सिग्मा के अलावा जो होंगे वो पाई होंगे। क्रिश चंगोत्रा है कोई? ओके, लेकिन रिस्पॉन्स नहीं दिया क्रिश ने। कहाँ पे है क्रिश भाई? मानवजोत नौ पाई, टिक लगे हैं मानवजोत। सुन लो सुन लो, ये पाई है, इसमें दो पाई है, एक सिग्मा है ना, एक तो सब में सिग्मा होना है। सुनो, दो पाई, दो चार, एक पांच, इसमें एक ही है, एक पांच, दो सात, दो नौ, क्या बात है, बोलो, समझ में आई बात कि नहीं आई? एक बॉन्ड में एक से ज्यादा नहीं होगा sigma. One sigma is necessary for every bond, बिल्कुल सही बात। सिग्मा कम से कम और ज्यादा से ज्यादा एक ही होगा। बोलिए, पाई दो या तीन हो सकते हैं, लेकिन क्योंकि ज्यादा से ज्यादा ट्रिपल बॉन्ड ही होता है, उनमें से एक सिग्मा हो गया तो दो पाई ही बचे ना, तो ज्यादा से ज्यादा पाई एक बॉन्ड में दो ही हो सकते हैं। भाई मैक्सिमम आपने ट्रिपल बॉन्ड ही सुना है ना, और उसमें से भी एक सिग्मा ही होगा। समझ आ रही है? चलो एक और देखते हैं।
चलो काउंट करो इसमें सिग्मा और पाई। क्या बात, कितने सिग्मा कितने पाई? पाई मुझे सात दिख रहे हैं, दो, दो चार, एक पांच, एक छह, एक सात, पंद्रह सिग्मा सात पाई। बोलो सबको मिले कि नहीं? क्या बात, बहुत बढ़िया, भूमि बहुत बढ़िया पिक कर रही है, नाइस। ओके ओके मिल गए, चलो बहुत बढ़िया। मानवजोत बोल्ड आउट, मानवजोत, मानवजोत कह रहा है वहां पे सात कैसे हैं? अभी जो लास्ट क्वेश्चन था उसमें सात पाई बॉन्ड थे। भाई देख दो ट्रिपल बॉन्ड है, सुन ले, दो ट्रिपल बॉन्ड है और तीन डबल बॉन्ड है, ये दिख रहा है तेरे को? तो जो दो ट्रिपल बॉन्ड है हर एक में दो दो पाई बॉन्ड है, क्योंकि एक ही सिग्मा है मैक्सिमम। और जो तीन पाई बॉन्ड, तीन डबल बॉन्ड है, उनमें से एक एक पाई बॉन्ड है, तो कितना हुआ? चार तीन सात। नहीं समझ आई बात कि नहीं? चलिए बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। अब हम बात करते हैं, एक छोटा सा फंडा और भी ऐड कर दूं, ठीक है, आगे जो है काम में आएगा। दैट इज, ऐसे भी बॉन्ड होते हैं, अभी इस टॉपिक में मुझे ज्यादा दिखता नहीं है, लेकिन D pi P pi bond, बस मैं ये दिखा रहा हूँ कि ये होता कैसे, मतलब होता क्या है कि एक डी ऑर्बिटल है और दूसरा पी ऑर्बिटल है। अब उनमें साइड वाइज ओवरलैप हो जाए, ये डी है, ये पी है, अगर इनमें साइड वाइज ओवरलैप हो जाए ऐसे, तो it is called d pi p pi bond. ठीक है, this is d pi p pi bond, D और पी के बीच में। Is it okay? And d pi d pi भी हो सकता है कि जैसे एक डी है और फिर दूसरा डी आ जाए और उनके बीच में ऐसे d pi d pi bond हो जाए, डी और डी के बीच में भी साइड वाइज ओवरलैप हो जाए। मैंने कहा आप अपनी कॉपी में बनाए रखें, अभी आपको कॉन्सेप्ट लग गया कि जब साइड वाइज ओवरलैप होगा सो पाई बॉन्ड होगा, बाकी ज्यादा की जरूरत नहीं है। ठीक है, बाकी मैं संभाल लूँगा, आप चिंता मत कीजिए। नोट कर ले जल्दी से, नोट कर रहे हो आप लोग? अब जैसे हमने कहा था कि अपना जो कोवलेंट बॉन्ड होता है वो दो तरह का होता है, दो तरह का, कौन सा? Sigma bond and pi bond. ठीक है, थोड़ा सा दोनों के बीच में डिफरेंस एक बार लिख लेते हैं। सो, जो सिग्मा बॉन्ड होगा वो कोएक्सियल बॉन्ड है, जबकि जो पाई बॉन्ड है that is collateral bond, side wise overlap से बना होता है। It is a strong bond, it is a weak bond. Strong होने की वजह से इट इज लेस रिएक्टिव, जबकि it is more reactive. It is less reactive, it is more reactive. सही बात है, समझ आ रही है बात? चलिए, nice. And can exist independently, मतलब अकेला बिना पाई बॉन्ड के भी एग्जिस्ट कर सकता है, बट इसका क्या है, only exist with sigma bond, ये सिर्फ सिग्मा बॉन्ड के साथ में एग्जिस्ट करता है, ठीक है। और इनका जो एक बड़ा डिफरेंस है that is free rotation is possible, जबकि इसमें रोटेशन इज हिंडर्ड, मतलब घूम नहीं सकता। अब ये जो डिफरेंस है ना, इसको आप खास तौर पे ध्यान दीजिएगा, क्योंकि आगे वाले टॉपिक्स जब मैं कराऊँगा, आइसोमेरिज्म हम पढ़ेंगे, वहाँ पे इसकी जरूरत पड़ेगी। मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, जैसे ये मार्कर है ना, मान लो ये एक पी ऑर्बिटल है, ये दूसरा पी ऑर्बिटल है, इनमें हेड ऑन ओवरलैप हो गया, देखो ऐसे हो गया, ये टक की आवाज आ गई, सो ये इनमें सिग्मा बॉन्ड बन गया, लेकिन अभी भी ये घूम सकता है, देखो ये घूम रहा है, घूमने से इनका ये बॉन्ड नहीं टूट रहा, सही बात है, घूमने से बॉन्ड नहीं टूट रहा है, ठीक है, ऐसे बरकरार है। आप ऐसे समझ लीजिए, मतलब जो भी हेड ऑन ओवरलैप होगा ऐसे, तो ये बॉन्ड नहीं टूट रहा, बॉन्ड फिर भी स्ट्रांग है। लेकिन अब सोचो, अब सोचो मैं क्या करता हूँ, ये मैंने दो मार्कर लिए, अब साइड वाइज ओवरलैप बना रहा हूँ, देखिएगा ये दो मार्कर है मेरे पास, मैंने इस मार्कर में मान लो फेविक्विक लगा दिया, इधर इधर फेविक्विक लगा दिया और इसको ऐसे चिपका दिया। अब, अब सुनो, ऐसे चिपका दिया, ये इनका पाई बॉन्ड हो गया, साइड वाइज ओवरलैप हो गया ना। तो अगर मैं बेटा जी ऐसे घुमाता हूँ तो मेरा बॉन्ड टूटेगा कि नहीं? टूट जाएगा ना, क्योंकि वो फेविक्विक सारी बेकार चली जाएगी, क्योंकि जैसे ही मैंने चिपकाया मुझे जोर लगेगा, मुझे जोर लगेगा ना तोड़ने में, लेकिन जैसे मतलब फिर टूट गया। तो इसका मतलब घुमाना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि फेविक्विक लगा दूँगा मैं ऐसे तो then it is not possible to rotate, क्योंकि अगर रोटेट करूँगा तो बॉन्ड टूट गया, रोटेट करूँगा तो बॉन्ड टूट गया, और बॉन्ड तोड़ने के लिए एनर्जी चाहिए। जबकि इसमें क्या हो रहा था, इसमें आपके घुमाने से इन दो टिप्स के बीच का डिस्टेंस में कोई अंतर नहीं आ रहा था, नहीं आ रहा था ना। तो इसलिए सिग्मा में रोटेशन पॉसिबल है, पाई में रोटेशन पॉसिबल नहीं है। ओके, एक लास्ट पॉइंट, chemical bonding में ही एक टॉपिक आएगा रेजोनेंस का, that is sigma bond does not participate in resonance, जबकि पाई बॉन्ड, मैंने कहा ये लास्ट के दो पॉइंट्स जो है टॉपिक के अगले हिस्से के लिए छोड़ दीजिएगा, ठीक है, वहाँ पर बात करेंगे, ठीक है। अभी आप फिलहाल लास्ट के दो पॉइंट्स को जो है पेंडिंग रखिए, ठीक है। मतलब रोटेशन का तो मैंने बता ही दिया, रेजोनेंस इसी टॉपिक में आ जाना है, तो फिर जो है रेजोनेंस में ये बात जो है डिटेल में हो जाएगी। ओके, नोट कर लिया बेटा जी आपने? कीजिए कीजिए नोट। कुलमीत ने नोट कर लिया, बहुत बढ़िया। चलिए अब बात को बढ़ाते हैं हम आगे।
अच्छा, यहाँ पर मैं ये भी बता दूँ, देखो एक बात तो, पहली बात तो ये है कि जो बॉन्ड स्ट्रेंथ है that is proportional to extent of overlapping. दो ऑर्बिटल्स में ओवरलैपिंग कितने अच्छे तरीके से होती है, मतलब जैसे हमने कहा था P और P का overlap is more than sp, which is more than SS and which is more than PP, कौन सा? कोलेटरल। मतलब ये P और P का हेड ऑन ओवरलैप है, ये S और P का हेड ऑन ओवरलैप है, ये S एंड S का हेड ऑन ओवरलैप है, जबकि ये P एंड P का क्या है? साइड ओवरलैप है। सही बात है बेटा जी। तो ये कोएक्सियल और ये कोलेटरल, ये बात तो आपको समझ आ चुकी है। अच्छा, दूसरी बात, जो बॉन्ड स्ट्रेंथ है that is inversely proportional to size of orbital. अब ये साइज ऑफ ऑर्बिटल का क्या मतलब है? मतलब सुन लीजिए, इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर जैसे सुन लीजिएगा, मतलब जो ओवरलैप है, अगर, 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 अगर मान लो जैसे सेम ऑर्बिटल है लेकिन उसका प्रिंसिपल क्वांटम नंबर बढ़ गया, मतलब बॉन्ड स्ट्रेंथ जो है डिक्रीज कर जाएगी अगर प्रिंसिपल क्वांटम नंबर बढ़ेगा। कैसे? कहने का मतलब ये हुआ कि वन और वन प्रिंसिपल क्वांटम नंबर के जो ऑर्बिटल है, मतलब जैसे वन एस और वन एस के बीच में ज्यादा स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग होगी, सही बात है, यही मतलब हुआ वन एस और वन एस के बीच में स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होगा, फिर टू एस और टू एस के बीच में उससे कम, एंड देन थ्री एस और थ्री एस के बीच में उससे कम। सही बात है। अगर सेम टाइप ऑफ ऑर्बिटल है तो जैसे जैसे, क्योंकि क्या हुआ वन एस और वन एस में क्या है, बहुत नजदीक है, तो बड़ा क्लोज ओवरलैप होगा। एस में क्या होगा, जो न्यूक्लियस है बड़े दूर है, तो इनमें अट्रैक्शन बहुत कम होगी, तो ओवरलैपिंग जो है, जो बॉन्ड होगा वो वीक होगा। सही बात कह रहा हूँ बेटा जी? वन एस वन एस में साइज छोटा है, न्यूक्लियस नजदीक है, ठीक है ना, तो इसलिए यहाँ पे स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनेगा, यहाँ पे वीक बॉन्ड बनेगा, क्योंकि बॉन्ड लेंथ ज्यादा हो गई, सो ऐसे में तोड़ना आसान। और वही बात जो है, वही बात जो है पाई बॉन्ड में भी आती है। पाई बॉन्ड में भी क्या होगा, two pi and two pi का बॉन्ड सबसे strong, then three pi and three pi, मतलब टू पी टू पी ऐसे कह लीजिए, two P and two P, या पाई कह देते हैं यार, क्योंकि पाई बॉन्ड की बात कर रहे हैं हम, and then four pi and four pi का सबसे वीक होगा। सबको मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं? सबको मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं? देखो, हाँ, मुझे, अ, समवन is saying कि रिपीट कर दो, मैं बता दूँ। देखो पाई बॉन्ड है, टू और टू के बीच में स्ट्रांग होगा, थ्री थ्री के बीच में weak, and then four four, मतलब जैसे जैसे आप बड़े होते, एन का नंबर बढ़ता जा रहा है, बॉन्ड वीक होता जाएगा, क्योंकि उनमें डिस्टेंस जो है इंक्रीज कर जाएगा, है ना, डिस्टेंस जो है इनमें इंक्रीज कर जाएगा। जैसे मैंने कहा ये छोटा है, इसमें अट्रैक्शन स्ट्रांग होगी, इसमें बड़ा है तो अट्रैक्शन वीक होगी, ठीक है। मतलब जो फ्लोरिन फ्लोरिन का बॉन्ड होगा वो स्ट्रांग होगा आयोडीन आयोडीन के कंपैरिजन में, सही बात है, क्योंकि इसमें आसानी से तोड़ा जा सकता है। देखो प्र-, अ, नकुल, वो क्वेश्चन ऐसे नहीं देंगे। हाँ बिल्कुल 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 सही कह रहा है कि जैसे इंक्रीज होता जाएगा, गैप ज्यादा होता जाएगा, तो बॉन्ड जो है वीक होता जाएगा। अच्छा, अब इसमें हाँ सीएल का बॉन्ड वीक होगा ऐसे। अब, अब सुने, अब ध्यान दीजिए, एक एम्स में एक क्वेश्चन पूछा गया था, एम्स में एक क्वेश्चन पूछा गया था कि O2 and N2 are stable at room temperature but S2 is not.
वाई सवाल ये था कि O2 और N2 तो स्टेबल होते हैं, लेकिन S2 नहीं। क्यों? अब देखते हैं, जो हमने सीखा उससे जवाब देते हैं। O2 N2 तो मैंने बता ही दिए हैं, आप O2 N2 को तो वहीं से देख लीजिएगा। O2 और N2 की तो डायग्राम मैंने पूरी बना दी, ठीक है। लेकिन S2 की मैं डायग्राम बना देता हूं। सल्फर का एटॉम, सल्फर की कॉन्फ़िगरेशन क्या होती है? One S two, two S two, two P six, three S two, three P four. So मतलब सल्फर में, एक सल्फर में क्या होगा, मैं ज्यादा डायग्राम नहीं बनाना चाहता क्योंकि मैंने कहा कि मैं पहले बना चुका हूं, सो उसी को हमने देख लेना है, हमारा काम हो जाएगा। ये देखो, और ये दूसरा सल्फर थ्री एस, ये थ्री। अब आप ध्यान दें, अगर आप O2 और N2 में देखें, O2 और N2 में, O2 में क्या है, 2p और 2p का ओवरलैप है। N2 में क्या है, 2p एंड 2p का ओवरलैप है। ध्यान दीजिए, जो मैंने कराया था 2p एंड 2p का ओवरलैप था, यहां 2p था, नीचे भी 2p था, ठीक है। जबकि यहां पे क्या है, यहां पे 3p और 3p का ओवरलैप, ये सिग्मा, ये पाई, ठीक है। सो ऐसे में, ऐसे में क्या होगा भाई, ये जो बॉन्ड है एक्चुअल में 3p pi and 3p pi bond है, सही बात है। इसका 3p और इसका 3p जो है पाई बॉन्ड बना रहा है। सो इसलिए ये वाला वीक होगा, इनका बॉन्ड क्या होगा, स्ट्रांग होगा। क्या आपको मेरी बात समझ में आई? क्या आपको मेरी बात समझ में आई? रीजन समझ में आया कि O2 और N2 में जो है 2p 2p का ओवरलैप होता है। सुन लो मनप्रीत, मैंने कहा कि O2 N2 जो कि हम पहले बना चुके हैं, आज ही बनाए ना हमने O2 और N2 की डायग्राम, उसको खोलो। उसमें मैंने कहा था कि वहां पर जो पाई बॉन्ड बनता है वो किसमें बनता है, 2p और 2p के बीच में बनता है। N2 में भी दो पाई बॉन्ड बनते हैं, 2p और 2p के बीच में बनते हैं। जबकि S2 में क्या हो रहा है, S2 में जो पाई बॉन्ड बन रहा है वो 3p और 3p के बीच में बन रहा है। सो ऐसे में जो है हम कहेंगे कि ये बॉन्ड वीक है, इसलिए ये रूम टेम्परेचर पे S2 नहीं एग्जिस्ट। हाँ बिल्कुल कुलमीत, सल्फर में 3p 3p है इसलिए। समझ आई बात? पक्का?
नाइस, बहुत बढ़िया। चलिए अब बढ़ते हैं हम आगे। आगे बेटा जी हम एक थ्योरी की बात करने जा रहे हैं, एक बहुत काम की थ्योरी है हमारी। उस थ्योरी का नाम है valence shell electron pair repulsion, VSEPR theory. ठीक है, valence shell electron pair repulsion theory. सुनिए, ये जो है सबसे पहले it was given by Sidgwick and Powell and it was redefined by Nylon and Gillespie in 1957। और ये 1940 में भारत के आजाद होने से पहले, ठीक है, ये थ्योरी थी। ठीक है, तो आप सुनिए, यहां से एक तरह से बढ़िया वाली chemical bonding की शुरुआत भी होती है। ठीक है, सो इस थ्योरी का मतलब क्या था, बड़ा भयंकर नाम है, valence shell electron pair repulsion theory. ठीक है, सो इस थ्योरी का जो मोटिव था वो था कि हमारे जो कोवलेंट कंपाउंड्स होते हैं उनकी ज्योमेट्रीज अलग-अलग होती हैं, शेप्स अलग-अलग होती हैं, है ना। हमने कहा था कि कोवलेंट बॉन्ड एक डायरेक्शनल बॉन्ड है, तो इनकी शेप्स अलग-अलग होती हैं। सो इस थ्योरी में ये रीजन एक्सप्लेन करने की ट्राई की गई कि भाई क्यों होता है। तो इस थ्योरी ने कहा कि जो अपना एक एटम होता है, जैसे हर कोई मॉलिक्यूल में एक सेंट्रल एटम होता है जो कि सेंटर में होता है, फिर सराउंडिंग में एटम्स लगे होते हैं, ऐसे होता है। ठीक है, जिस जैसे I F seven वगैरह जो हमने एग्जांपल्स भी किए उनमें भी एक एटम जैसे सेंटर में होता है। तो उन्होंने कहा कि भाई इस थ्योरी का क्रक्स क्या था कि भाई जो सेंट्रल एटम है उसके अराउंड जो इलेक्ट्रॉन्स हैं, इलेक्ट्रॉन पेयर्स, इलेक्ट्रॉन नहीं, इलेक्ट्रॉन पेयर्स जो हैं, वो रिस्पॉन्सिबल हैं उस मॉलिक्यूल की ज्योमेट्री को डिसाइड करने के। मुझे लगता है किसी को ये बात समझ में अभी नहीं आई, ठीक है, लेकिन मैंने फिर भी आसान लैंग्वेज में एक्सप्लेन करने की ट्राई की, क्योंकि अभी इसमें छोटी-छोटी टर्म्स जो है छिपी हुई हैं। इलेक्ट्रॉन पेयर, आप बोलोगे इलेक्ट्रॉन पेयर क्या हो गया भाई, ठीक है ना। तो सुन लीजिए, सबसे पहले यहां पर जो इलेक्ट्रॉन पेयर है, मैं उसी पे आता हूं। इलेक्ट्रॉन पेयर, इलेक्ट्रॉन पेयर दो तरह के होते हैं। One is bond pair. Bond pair क्या हो गया भाई, आप जानते हैं कोई भी आप एक बॉन्ड बनाते हैं तो आपको पता है उसमें दो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, होते हैं कि नहीं? एक बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं कि नहीं? जैसे HCl का भी कोई सिग्मा बॉन्ड आपने बनाया H डैश सी एल, उसमें क्या है, दो इलेक्ट्रॉन्स है ना, तो वो बॉन्ड पेयर हो गए। बॉन्ड में मौजूद दो इलेक्ट्रॉन्स को हम बॉन्ड पेयर कहते हैं। समझ आ रही है मेरी बात? और ऐसे ही दूसरे आगे लोन पेयर्स। अब लोन पेयर ये देखो, अभी मैं एक मॉलिक्यूल ले लेता हूं, जैसे हम H2O का एग्जांपल ले लेते हैं यहां पर, H2O। तो अब H2O का क्या है, इसमें it is, इसको बॉन्ड पेयर को हम BP भी कहते हैं और लोन पेयर को LP भी कहते हैं। So it is bond pair, it is bond pair, but it is lone pair, it is lone pair. समझ में बात आई? सो इसका मतलब ये हुआ कि अपने, अपने वाटर में दो बॉन्ड पेयर्स हैं, दो लोन पेयर्स हैं। समझ में आ रही? वाटर में दो बॉन्ड पेयर्स हैं, दो लोन पेयर्स हैं। Is it clear? बोलो बच्चों। बढ़िया बढ़िया, मैं देख रहा हूं, ठीक है, चलो समझ में आ रही है आपको बात, ठीक है। तो अब सुनो, तो इस थ्योरी के अकॉर्डिंग सुन लो, इस थ्योरी के अकॉर्डिंग पोस्टुलेट्स क्या कहते हैं? पहला postulates, the repulsion between electron pairs of valence shell of central atom is responsible in deciding the geometry of molecule. सुनते जाइए कि जो वैलेंस शेल के इलेक्ट्रॉन पेयर्स हैं सेंट्रल एटम के अराउंड, वो जो है रिस्पॉन्सिबल है ज्योमेट्री ऑफ मॉलिक्यूल को डिसाइड करने में। सेकंड पॉइंट सुन लीजिए, अब जो इलेक्ट्रॉन पेयर हैं सेंट्रल एटम के, वो अपने को न्यूक्लियस के अराउंड ऐसे अलाइन करते हैं कि उनमें रिपल्शंस जो है मिनिमम, उनमें रिपल्शंस जो है मिनिमम हो। अभी हो सकता है कुछ बच्चों को इस, इन दोनों स्टेटमेंट में प्रॉब्लम हो, ठीक है ना, मैं क्लियर करूँगा, आप चिंता मत कीजिए, ठीक है, सब कुछ क्लियर करूँगा मैं, आप बोर्ड पे देखते रहिए। जैसा मैंने कहा कि जो हाँ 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 मैं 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 बता रहा हूँ। इसी पे तो थ्योरी बेस्ड है, दूसरे ही पॉइंट पे तो थ्योरी बेस्ड है। जब मैं एक्सप्लेन करना स्टार्ट करूँगा, तब आपको पता चलेगा। अभी आप रहने दीजिए, आराम से, ठीक है, चिंता मत कीजिए। अच्छा सुनिए अब, जैसा मैंने कहा कि भाई रिपल्शन होगी और इलेक्ट्रॉन पेयर दो तरह के होते हैं, बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर। और जो, सुन लीजिए, जो थर्ड पॉइंट है that is order of repulsion. इनके बीच में जो रिपल्शन का ऑर्डर रहेगा that is lone pair lone pair सबसे ज़्यादा then lone pair bond pair and then bond pair bond pair. अभी आप जस्ट नोट करने में ध्यान दीजिए, बाकी आप मेरे पे छोड़ दीजिए ना। आप चिंता मत कीजिए, आपने कुछ नहीं करना है, आप बस मेरी बात पे ध्यान दीजिए दैट्स ऑल और इसमें भी जो बॉन्ड पेयर हैं, ये उसमें भी बॉन्ड पेयर तीन तरह के होंगे ना तो इसको मैं और एक्सप्लेन कर दूँ कि लोन पेयर और ट्रिपल बॉन्ड में सबसे ज़्यादा रिपल्शन होगी, लोन पेयर और डबल बॉन्ड में उससे कम and lone pair and single bond में उससे कम। नोट कर लीजिए पहले। संचित विरदी कह रहा है what is the syllabus for Sunday subjective test क्या सिलेबस रखा जाए भाई सब्जेक्टिव टेस्ट का? मानव जोत समझ गया मैं, रक्षाबंधन वाले दिन है, कोई बात नहीं। तो ये बता कि सिलेबस क्या रखा जाए। चलो पीरियोडिक टेबल, अकेला पीरियोडिक टेबल, खुश रहो, अकेला पीरियोडिक टेबल।
अरे chemical bonding till VSCPR theory, इसमें तो अभी तक कुछ भी नहीं है, पूरा पीरियोडिक टेबल बस, chemical bonding नहीं, ठीक है। असली एडवेंचर तो अब स्टार्ट होना है, ठीक है। और सुनो मेरी बात, अभी इतना नोट कर लीजिए, ठीक है। जो कुछ करना होगा ना अगली क्लास में मैं खुद कराऊँगा, इसको सब कुछ एक्सप्लेन जो है इसको अगली क्लास में मैं खुद एक्सप्लेन कराऊँगा। आप ये समझिए अभी आपने इसको कॉपी में नोट कर, कर लिया, दैट्स ऑल, ठीक है। क्योंकि असली बात अगली क्लास में स्टार्ट होगी, तो पूरा जो है मेरा टेस्ट नहीं होता, क्या नहीं होता मेडिकल में, क्यों नहीं होता फिर से बताओ। अटेंड मनु राहुल जी से एक बार कंसल्ट करो, राहुल जी कॉन्टेक्ट मिस्टर राहुल, ठीक है। तो he will take care of this कि आपका क्यों नहीं अटेम्प्ट होता, ठीक है। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। ऑर्बिटल की डायरेक्शन की भी मैं बात अगली क्लास में कर लूँगा अब जो है, ठीक है, क्योंकि अभी बहुत कुछ मुझे अगली क्लास में बात करनी है, ठीक है। वहाँ से इस थ्योरी की एप्लीकेशन स्टार्ट होनी है, आपको पूरा समझ में आ जाएगा। बड़ी प्यारी थ्योरी है ये, बहुत आसान है, चिंता मत कीजिए, ठीक है ना। चलिए बाय बाय, टेक केयर।